जेहिंद वन्दे मातरम सौगत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पर तो दोस्तो सैनिक स्कूल की तरफ से आने वाली नई भरतियों का इंतजार कर रहे सभी उम्मीदबारों के लिए बहुत ही बड़ी खुसकबरी आ चुकी है इस वीडो में हम बात करेंगे सैन 2224 तक घर बैठे अपने मॉइल फोन के माध्यम से आनलाइन तरीके से पहले इन फॉर्म को डाउनलूड करेंगे उसके बाद दिये गए पते पर आपको आप लाइन इसको भेजना होगा कैसे और कब तक इसको सेंट करना है क्या प्रोसेस रहेगा कैसे आपको अप्लीकेशन फॉर्म को फिलब करना है कोई मिश्टेक नहीं करनी कोई गलती नहीं करनी है जिस बज़े से आपका फॉर्म कैंसिल हो जाए बहुत ही अच्छी नोकरी जहाँ पे आपको LDC, Lower Division Clerk, Assistant, Board Board के तहत यहाँ पे अलग-अलग पोश्टे मिलेंगी आपको बता दे टोटल 13 तरह की अ से कम अगर आप लोग दस्वी पास हैं तो Board Boy और भी बहुत सारी पोश्टे ऐसी हैं जहाँ पे 10 पास वाले आभीदन कर सकते हैं तो आपको आभीदन करना है सेलरी यहाँ पर 35,000 रुपए तक आपको देखने को मिलेगी according to notification all interlabel की job है और इसके लिए male और female दोनों के टेगरी के candidate आभीदन कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आप लोग eligible और interested होते हैं तो आभीदन जरूर से करिएगा आगे हम बताएंगे आपको कहां से और कैसे notification को डाउनलोड करना है बीडियो पसंद आए तो like और आगे आने वाली बीडियो की update के लिए चैनल को subscribe करके bell notification को on करना बिल्कुल भी miss मत करिएगा आए चलते हैं आज को अपने main topic official website प्लस notification पर दोस्तों आपको आवेदन करने का notification डाउनलोड करने का link वीडियो के description में दे दिया गया है आप लोग क्लिक करके इस page पर आ सकते हैं यहाँ पर आने के बाद सबसे पहला काम करेंगे आपको whatsapp group को join कर लेना है साथ ही साथ हो सके तो whatsapp channel और telegram group के साथ भी connected हो जाना है देखें यहाँ पर सैनिक स्कूल डिपार्टमेंट की तरफ से recruitment है 2024 के लिए अधिक ज्यानकारी के लिए google search कर सकते है नोकरीकबर.com आपको हमारी website मिल जाएगी और later job के section के अंदर complete government job के अपडेट्स है 2024 के अंदर जो भी public है और खास तोर से जुलाई महीने की jobs के अपडेट्स भी आपको मिल जाएंगी डेट्स के बारे में बात करें तो offline आभीदन अल्रेडी सुरू हो चुके है जिसकी आखरी डेट है 22-7-2024 यानि की 22 जुलाई की आपको दिये गए समय में ही आभीदन करना होगा application fee के बारे में बात करें जितने भी unreserve यानि की channel OVC EWS के candidate है उनको 300-300 रुपए पे करने होंगे बाकी बचे हुए reserve category के candidate SCHTPH उनको 200 रुपए application fee पे करना पड़ेगा इसके बाद age के बारे में बात करें तो 18-50 साल तक की age है चुकि यहाँ पे कुछ आपको teaching पोश्टे भी देखने को मिलेंगी इसलिए age यहाँ पे जाता है non-teaching जितनी भी पोश्टे उनके लिए age यहाँ पे 18-35 साल रखी गई है उसके बाद total number of vacancy various है अब यहाँ पे सबसे main है कि आप कौन सी पोश्ट के लिए apply करेंगे कौन कौन सी पोश्ट पर vacancy आई हुई है पहली पोश्ट आपको PGT यानि की post graduate teacher mathematics की मिलेगी TGT यानि trend graduate teacher English की TGT social की इसके बाद यहाँ पे आपको computer teacher की trainer की craft and workshop instructor की band manager की sorry master की इसके बाद lab assistant की इसके बाद यहाँ पे PEM PTI कम matron की LDC यानि lower division clerk की horse riding instructor की mess manager की matron की और board boy की पोश्टें मिलेगी टोटल 13 तरह की अलग लग post vacancy है कौन कौन आपेदन करेगा कुछ 10th past vacancy है कुछ 12th past vacancy है और teaching वाली graduate P.A. वगएरा वहाँ पे demand किया गया है इसके बाद हम बात करते हैं कि कौन कौन आपेदन कर पाएगा तो all indialable की job है male female दोनों candidate यहाँ पर आपेदन कर सकते हैं टोडे टॉप job list के बारें बात करें तो आज की नई नोकरियों की जानकारी है क्लिकर की बटन पे क्लिक करके आप लोग जानकारी को देख सकते हैं और आभीदन भी कर सकते हैं बेतन के बारें बात करें 12500 से 35900 in hand में आपको salary अलग अलग पोश्टों के लिए देखने को starting में मिलेगी selection आपका देखे अलग अलग होगा कुछ पोश्टों के लिए written test, skill test, interview कुछ पोश्टों पर written test नहीं है के बल skill test और interview होने वाला है document verification सभी पोश्टों में होगा कैसे आप लोग आविदन करेंगे उसकी जानकारी है और यहाँ पे आपको useful important link में notification और application forum का link दिया गया है एक बार हम आपको download करके दिखाते हैं आप जैसे ही notification की button पे click करेंगे आपके पास notification PDF की साहता से open हो जाएगा अभी यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैं तोड़ा इसको जोम कर देता हूँ देखें यहाँ पे last date for receipt of application at scenic school 22 जुलाई 24 जानी की 22 जुलाई तक आप आविदन करेंगे उन्हीं सभी 13 पोश्टों के name है यहाँ से आपको कम समझ में आएगा यहाँ से आपका complete notification start होता है यहाँ पे आपको 4 चीज़े देखनी है पहले तो पोश्ट देख लेना है उसके बाद अपना qualification चेक कर लेना है vacancy या reservation भी चेक कर सकते हैं साथी साथ आपकी age और salary यहाँ पे क्या मिलेगी वो चेक करना है देखिए अगर आप teaching job के लिए apply करना चाहते है तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा इसके अलाबा आप यहाँ से नीचे आजाएं आपको यहाँ पे और भी बहुत सारे options मिल जाते हैं जैसे कि यहाँ पे देखें lab assistant साथ भी नंबर post 10 plus 2 यानि की यहाँ पे बार भी पास हैं तो आप इजन कर पाएंगे 18 से 50 साल की उम्र है 14,000 रुपए आपको यहाँ पे salary मिलेगी अगली है यहाँ पे PEM या PTI की यहाँ पे आपका matron में female है ध्यान रखिएगा 17,000 की salary है अगली है LDC global division clerk matriculation यानि 10 पास ही रखा गया है इसके लाबा यहाँ पे आपकी कुछ typing speed D होनी चाहिए और यहाँ पे आपको 21,000 रुपए की salary मिलेगी matron की post हैं यहाँ पे भी matriculation 10 पास इसके बाद 14,000 रुपए की आपकी post रहेगी sorry बेतन रहेगी board boy हैं यहाँ पे भी matriculation और यहाँ पे 18-50 साल की age 14,000 रुपए की salary आपकी रहेगी horse riding instructor में intermediate बारवी पास knowledge भी होना चाहिए और यहाँ पे 30,000 रुपए की salary रहेगी miss manager में आपका matriculation, diploma और यहाँ पे 25,000 रुपए की salary रहेगी इस तरह से हमने आपको सभी पोश्टों के नाम बता दिये अब देखेगा selection process, PGT math, TGT English computer teacher, trainer और band, master craft, workshop, instructor, lab assistant और यहाँ पे matron, female miss manager के लिए return test होगा demonstration, skill test और interview अगली है LDC, matron और ward boy के लिए return test, skill test interview यहाँ पे नहीं होना है इसके बाद horse riding के लिए return test नहीं होना है, skill test और interview होगा सभी का यहाँ पर आपको अलग-अलग selection देखने को मिलेगा जो आपकी interview के date है वो आपको email के माद्यम से बताए जाएगी जिस भी post के लिए interview होना है आप एदन कैसे और कब तक करना है यहाँ complete address है आपकी जो dd बनवानी है वो कितने कितने करेगा address है और यहाँ पे last date भी mention की गई है बाइस जुलाई आपको इसको देख लेना है postal address यहाँ पे दिया गया है इसके बाद application form कहाँ से मिलेगा यह रहा आपका application form इसको आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इसी application form में category, name, date of birth, gender father, name, metal, status, phone number alternate, mobile number, email, nationality religion, धर्म, category, caste, knowledge language, knowledge और इसके बाद correspondence address, अभी का permanent address, अधार काट का अपने qualification की detail qualification क्या है कि subject में है कौन से नुवरसिटी, कौन से साल में और कितने percent आपके बने थे qualification के अलाबा अगर कोई activity है sport, NCC उसके बारे में जानकारी और साथ ही साथ अगर कोई experience है तो उसके बारे में जानकारी और इसकी photo copy भी attach करनी होगी अगर technical qualification है तो उसको भी add कर सकते हैं, यह आपको benefit देगा, बाकि DD की detail यहाँ पर demand dropped का number, date और कौन से bank से issue हुआ है और कौन कौन सी photo copy आपने attach करी है उसकी जानकारी, तो ऐसे आपको application form भरना है, declaration मिलेगा, signature of applicant, name date के साथ में दिये गए पते पर आपको इसको फेजना होगा उमीद करता हूँ, जानकारी समझ में आई होगी, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ next update में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद